prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में एक मुस्लिम बुजुर्ग व्यक्ति की पिटाई की वायरल वीडियो के मामले में Twitter और पत्रकारों पर मुकदमा दर्ज किया गया है। ये मुकदमा एक एडिटेड वीडियो को वायरल करने के संबंध में दर्ज किया गया है। उत्तर प्रदेश पुलिस ने दर्ज मुकदमे में Twitter, Twitter communication India private limited, alt news के संस्थापक पत्रकार mohd zubair, पत्रकार राना अयूब, समाचार वेब पोर्टल the wire पत्रकार सबा नकवी, कांग्रेस नेता मस्कूर उस्मानी, कांग्रेस नेता सलमान निजामी, कांग्रेस नेता डॉक्टर शमा मोहम्मद को अभियुक्त बनाया गया है। पुलिस ने जो धारा के तहत मामला दर्ज किया है वो धारा है 153, 153A, 295A, 505, 120B, 34 के तहत मामला पंजीकृत किया गया है। एफआईआर में शिकायतकर्ता पुलिस अधिकारी ने बताया है कि घटना की सत्यता की जांच किए बिना इस घटना को सांप्रदायिक रंग दे दिया गया और लोक शांति अस्त व्यस्त करने, धार्मिक समूहों के बीच विभाजन के उद्देश्य से ये वीडियो प्रसारित किया गया। बहरहाल पुलिस अभी इस मामले की जांच कर रही है। दरअसल आपको बता दें कि पिछले दिनों उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में अब्दुल समद सैफी नाम के एक बुजुर्ग के साथ मारपीट की घटना सामने आई थी और शुरुआत में इस संबंध में सामने आया कि बुजुर्ग की पिटाई करते वक्त jai shri ram के नारे लगवाए गए। मगर जब यह मामला तूल पकड़ने लगा और जब पुलिस ने इस मामले को गंभीरता से लिया और गहन जांच की तो कुछ और ही मामला सामने आया। पिटाई की वजह ताबीज बताई गई। मारने वाले युवकों को पुलिस ने पाया कि ये मुस्लिम लड़के हैं जिनके नाम है परवेश गुज्जर, कल्लू, पुली, आरिफ, आदिल और भी अन्य लड़के इसमें शामिल हैं। मगर पुलिस ने 3 अभियुक्तों को इस मामले में गिरफ्तार किया।
सोशल मीडिया के माध्यम से एक वीडियो संज्ञान में आया था जिसमें कि एक बुजुर्ग, जिनका की नाम अब्दुल समद है और जो बुलंदशहर अनूप शहर के निवासी हैं, उनके साथ कुछ लड़के उसमें मारपीट करते हुए दिख रहे हैं। इसमें जब और गहनता से जांच की गई तो ये पता चला कि ये बुजुर्ग 5 तारीख को लोनी बॉर्डर क्षेत्र में आए थे। वहां से ये एक किसी के साथ और बाइक से बैठ के बेहटा हाजीपुर गांव में गए, जहां पर कि इनको प्रवेश के घर पे जाना था। प्रवेश ने इनको बुलाया था क्योंकि ये उन लड़कों को पहले से जानते थे और जो एक ये तावीज़ बनाने का काम करते हैं, और प्रवेश एवं गांव के अन्य लड़कों को भी इन्होंने तावीज़ बना के दिए थे।
उन लोग का कहना है कि इसी कारण से कुछ इनसे नाराजगी थी और इन्होंने फिर उनको वहां पर अपने घर पर बुला के इनके साथ वहां पर मारपीट एवं अभद्रता की, जिसमें कि कई लड़के शामिल थे। इसमें हमने लगभग सभी लड़के ट्रेस कर लिए हैं, सभी लोग चिन्हित कर लिए गए हैं और 3 लड़के प्रवेश जो कि ऑलरेडी जेल में हैं, इसके अलावा 2 अन्य लड़के कल्लू गुजर और आदिल, इनको भी गिरफ्तार किया जा चुका है। अन्य लड़के भी चिन्हित कर लिए गए हैं, बहुत ही जल्दी उनको भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा और पूरे मामले में जो भी और कठोर से कठोर कार्रवाई है वो हम लोग करेंगे।